कि नमस्ते बीज़ सब्सक्राइब यह आप सबी का ओनलाइड में सागत हैं इसके अंतगत कि अपना सब्जेक्ट थे सामाज वीजन सिक्षन सמासुधर के बारे में दिन करें अपना जो डाइस्ट शनव उसके बारे में नैस्टनल मंडेला के बारे में अब आज अज्टनल तोपिक है वो नैस्टनल मंडेला के बारे मां पनाजिन करेंगे नैस्टनल मंडेला के दर्गा को नैस्टनल रोली हला मंडेला डक्षिन अफ्रीका के पर्थम अस्वेद बुद्पूर राष्टपति थे क्या थे यह दक्षिन अफ्रीका के बुद्पूर राष्टपति है ना और राष्टपति बनने किसे पूर्व के दक्षिन अफ्रीका में सद्यों से चले रहे रंगवेद का विरोद करने वाले अफ्रीका नैस्टनल कॉंड्रेस और इसके ससस्त्र घुट्ट उप उंखोतक वे सिजुवे के अध्यक्स रहें तो यह रंगवेद के विरोदित है इसके अंतकर इनका जो जर्म हुआ था 18 जुलाई 1908 और इनका जो जर्म हुआ था 18 जुलाई 1908 और इनकी जो म्रत्यों थी पांच दिसंबर 19 पांच म्रत्यों पांच दिसंबर 2013 और इनका जो इनाम जो नॉबेल सांति पुरुषकार बारत रत्ना निसान एम पाकिस्तान जला तो यह सब इसके नाम थे और इनकी जो पत्नी का नाम ग्राक मैचल इनकी जो पत्नी की उनका जो नाम था ग्राक मैचल जनाली मंडेला जनाली मंडेला और मेडिका ठेंबे कल मंडेला इनकी जो बच्चे थे इसके अंतरगर इनका जो विवा हुआ था उननीस सो इत्थाशी और दोजा टेरा के अंतरगर उनीस सो तेरा और इनका जो निवास उननीस अथावन और इननीस सर्थावन और ज्सट्न्यों विनीब्य मन्दिक फिस्ट्राक के अंतरगत और इसके जो सुपर्सी के रुप में जाना ज़द था हैं और दक्षीन अफ्रिका का ये घंदी खा जाज़ा था भारत ने जो सन 1934 में अफ्रिका में रन बेद के कारण से उससे व्यापार पर प्रतिवम लगाया था और नैस्टन अपने में तेरा भायों में तीसरे थे हैं और सन 1904 में नैशनल पाइले अस्वेद प्राजपति चुने दें और मात्मा गांधी भी रक्षीनी अफ्रीका में इशी रेंग आरंगवेद नितिका का सिकार हुए थे और दरसल भारत को सतंत्र कराने के लिए मात्मा गांधी जी ने सत्य आइंसा और जन क्रियता और नागरिता आवेग्या जैसे जिन हत्यारों का उप्योग किया था तो नेस्टर मंडेला के अंत्रगर्द इन्होंने इनका उन्होंने जो जीवन पर संगर्ष किया और इसमें उन्होंने सपलता भी मिली और अपने इस संगर्ष में उन्होंने अनेक बार जेल भी जाना पड़ा लेकिन वह अपने मार्ग से दगे नहीं और दक्षिन अपरीका में मात्मा गांदी दुआरज चलाए गए अंदोलन और उनके विचारों में से वह बहुत प्रभावित थे मात्मा गांदी के भारत लोटने पर दक्षिन अफ्रीका के सतंतरता अंदोलन को बाग दोर उन्होंने अपने हाथ में ले ली और इस अंदोलन के माध्यम से ही उन्होंने पूरे देश को एक सुत्र में बांदा और दक्षिन अफ्रिका को सतंता दिलाने में अपनी महत्पुन भूमिका निभाई और मंदेला जो दलित और जो सोसितों के हितेशी थे उन्होंने अस्वेत और हमजोरोगों के सामाजिक जीवन के उध्धान के अथक परियास किये और जो दलित के संगस के महान नेता होने के कारण बारत और जो संपुन वीश्व में नेशनल मंदेला को सुप्रसिद समाज सुदारत के रुप में जाना जाता है है ना तो यह इन्होंने जो नेशनल ने जो क्लाक बेरी मिसंस स्कूल से अपनी पारभी शिक्षापूरी की और उन्होंने स्टार्टक डेंड़न से भी किया जो अस्वेतों के लिए बनाया एम विशेश कोलेज था है ना तो नेशनल मंदेला के बारे में बहुत सारी है है इसके अंतगत इन्होंने जो इनकी जो म्रत्यू पात दिसंबर 2013 को विश्व सांती हैं समानता के संग्राम का यह बयानत म्रत्यू को काप उसके में अमर हो गये है ना तो यह नेशनल मंदेला के जो समाज सुदा रख्थ है उनके बारे में आज अज़ दिन क्या है कि आज के लिए इतना ही कापी है काक्षा को स्वेस्ति बनाने के लिए अध्यान से सुनने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद घर पे रही हो सुरक्षित रही है